हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rohan Sisodiya स्वागत करता हूं आपका गामा चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है reasoning का circular sitting arrangement. Bank PO और क्लर्क एग्जाम में ये टॉपिक आता ही आता है, प्री में भी और मेंस में भी। तो देखेंगे आज हम कि कैसे अप्रोच करना है circular seating arrangement के क्वेश्चंस को। तो करते हैं हम आज का हमारा सेशन स्टार्ट। तो क्वेश्चन कह रहा है, eight friends namely Ajay, Om, Payal, Maya, Beena, Leena, Aparna and Avani are sitting around a circular table but not necessarily in the same order. इसी ऑर्डर में बैठे हो ऐसा जरूरी नहीं है। All are facing the centre, सभी कहाँ देख रहे हैं? सेंटर में। इसमें दो टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं circular seating arrangement में, जब सबकी डायरेक्शन सेम हो या फिर डायरेक्शन मेंबर्स की डिफरेंट हो। ये जो टाइप है ये है all are facing the centre, सभी एक ही दिशा में देख रहे हैं। फिर आगे लिखा है it is also known that Ajay is sitting on the immediate right position of Maya. तो सबसे पहले अपन एक सर्कल बना लेते हैं और इस पे एट फ्रेंड्स को बिठा लेते हैं और सभी का फेस कहाँ है? टुवर्ड्स सेंटर। तो ये सभी अब सेंटर की तरफ देख रहे हैं। अब एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Ajay sitting on the immediate right position of Maya, Beena is sitting between Payal and Leena, Payal is sitting on the immediate right position of Ajay. Ajay दो बार आ गया है, है ना, तो हम अजय को यूज करके Sitting Arrangement स्टार्ट करेंगे। Om is sitting between Aparna and Avani, Beena is neither an immediate neighbour of Payal nor Maya. तो करते हैं हम अजय से स्टार्ट। तो अजय जो है वो इमीडिएट राइट में है किसके? इमीडिएट राइट में है माया के। तो सबसे पहले माया को बिठा देते हैं। इसके इमीडिएट राइट में कौन हो जाएगा? अजय। फिर आगे अजय से जुड़ी हुई एक और इंफॉर्मेशन है कि Payal is sitting on the immediate right position of Ajay. Payal को अजय के राइट में बिठा देते हैं। फिर नेक्स्ट लाइन है Beena is sitting between Payal and Leena. But आप बीना से रिलेटेड एक और इंफॉर्मेशन पढ़ोगे जो बहुत ही क्रूशियल है। Beena is neither an immediate neighbour of Payal nor Maya. तो बीना जो है वो पायल और लीना के बीच में तो है, पर बीना जो है वो इमीडिएट नेबर नहीं है, वो पायल के पास नहीं बैठी है। ये बात को समझना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अगर आपने कुछ इस तरीके से बिठा लिया कि पायल यहाँ है, बीना यहाँ है और लीना यहाँ है, है ना, इस लाइन को पढ़ के कि Beena is sitting between Payal and Leena, और आपने पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा तो आपका पजल गलत हो जाएगा। क्योंकि आगे एक बात बोली उन्होंने कि Beena is neither an immediate neighbour of Payal nor Maya, तो पायल के साइड में बीना नहीं आ सकती। तो अगर बीना को बिठाना है हमें पायल और लीना के बीच में, तो उस केस में लीना को यहां आना पड़ेगा।
तभी उनका जो सेंटर होगा, उन दोनों का जो बीच होगा वो होगा ये वाली पोजीशन जहां बीना बैठ सकती है। तो आप देख सकते हो पायल के बाद एक गैप है, फिर बीना है, फिर बीना के बाद एक गैप है और लीना है। अब हम कह सकते हैं कि बीना जो है वो पायल और लीना के बीच में है और वो पायल की इमीडिएट नेबर नहीं है। कौन? बीना। फिर एक और सेंटेंस दिया है हमें, Om is sitting between Aparna and Avani. अब अपर्णा और अवनी के बीच में अगर ओम को आना है तो ओम को यहां आना पड़ेगा और अपर्णा या फिर अवनी या तो यहां बैठ जाएंगे इनमें से कोई एक, और उन दोनों में से कोई एक यहां बैठ जाएगा। और इसी के साथ हमारा Seating Arrangement कंप्लीट हो गया है। मतलब अपर्णा और अवनी की एग्जैक्ट पोजीशन हमें पता नहीं है। अगर अपर्णा इधर बैठती है तो अवनी इधर बैठ जाएगी, और अगर अपर्णा इधर बैठती है तो अवनी इधर आ जाएगी। ठीक है, ये इसका इंटरप्रिटेशन है। तो अब हम देखते हैं कि हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। What is the position of Beena with respect to Payal? Payal के रिस्पेक्ट में, मतलब पायल क्या है हमारा रेफरेंस पॉइंट है। पायल को देखते हुए बीना किधर बैठी हुई है, तो बीना जो है वो पायल के फर्स्ट और सेकंड राइट में बैठी है। तो आपका क्या आंसर हो जाएगा? सेकंड राइट। पायल के सेकंड राइट में कौन है? बीना। इसके बाद अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है if Ajay and Leena interchange their position then who will be sitting between Ajay and Beena. इसका क्या मतलब है कि लीना यहां से हट जाए और इधर आ जाए, और अजय यहां से हट जाए और इधर आ जाए। ठीक है, उस केस में अजय और बीना के बीच में कौन होगा? यह रहा हमारा अजय और यह है बीना। इन दोनों के बीच में कौन है? इन दोनों के बीच में है ओम। हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ओम। तो सेकंड क्वेश्चन भी हो गया। चलते हैं हम थर्ड क्वेश्चन पर। ये पूछ रहा है how many unique arrangements are possible. इसका क्या मतलब है ये अपन समझते हैं। देखो यहाँ पे अगर अपर्णा और अवनी की जगह फिक्स होती तो हम बोलते हैं एक ही यूनिक अरेंजमेंट है, पर हमें यहाँ पे पता है कि अपर्णा और अवनी की जगह फिक्स नहीं है, ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। तो यहाँ पे दो केसेस बन जाएंगे, एक बार अपर्णा यहाँ बैठ जाए और अवनी यहाँ आ जाए, या एक बार अपर्णा इधर बैठ जाए और अवनी इधर आ जाए। तो कितने यूनिक अरेंजमेंट्स पॉसिबल हैं? हमारा आंसर होगा टू। ऐसा सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि अपर्णा और अवनी की जगह फिक्स्ड नहीं थी। फिक्स्ड होती तो सिर्फ वन यूनिक अरेंजमेंट होता।
क्लियर है आप लोगों को ये बात? इसको अच्छे से समझ लेना। तो फर्स्ट सेट हमने कर लिया है, जहाँ पे सभी की डायरेक्शन सेम है, सभी सेंटर की तरफ देख रहे हैं और एट फ्रेंड्स हैं। अब हम चलते हैं सेकंड सेट पर। ये रहा हमारा सेकंड सेट। डियर स्टूडेंट्स, अगर सभी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट आप एक ही चैनल पर चाहते हो तो अभी इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर Exam Prep को आप हाई लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप और Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो पढ़ते हैं question. Eight students Ravi, Parag, Gagan, Faheem, Hari, Mohak, Amit and Anil are sitting equidistant on a circular table, facing either the center और अवे फ्रॉम द सेंटर। अब ये जो टाइप है, यहाँ पे इनकी जो डायरेक्शन है सबकी सेम नहीं है। कुछ लोग सेंटर की तरफ देख रहे हैं और कुछ लोग सेंटर की तरफ नहीं देख रहे। फिर आगे कहा है four students face the centre and four face away from the centre. ये रही इंफॉर्मेशन, ठीक है। It is known that Gagan faces the centre and sits between two non centre facing students. तो अब हम हमारा circular seating arrangement बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने सर्कल बना लिया है। फिर आगे कहा है Mohak sits on the immediate right position of Gagan. फिर आगे आप पढ़ोगे तो गगन एक बार और आया है। Faheem sits on the immediate left position of Gagan. तो गगन जो है ये हमें हेल्प करेगा सर्कुलर अरेंजमेंट को स्टार्ट करने में। यहाँ पर गगन है, यहाँ पर गगन है, तीन बार गगन आया है, ठीक है ना। तो इससे अगर हम स्टार्ट करेंगे तो हमें बनाना काफ़ी ईजी रहेगा। सबसे पहले तो हम गगन को बिठा दें। ये सेंटर की तरफ फेस कर रहा है, ये गगन बैठ गया। और इसके साइड में जो दो लोग हैं वो नॉन सेंटर फेसिंग है, वो सेंटर की तरफ नहीं देख रहे हैं, तो वो कहाँ देखेंगे, इस तरफ देखेंगे। फिर कहा है Mohak sits on the immediate right position of Gagan. तो गगन के जस्ट राइट में कौन है, मोहक है। आगे कहा था कि जो फहीम है वो लेफ्ट पोजीशन में है किसके, गगन के, तो फहीम को भी बिठा लेते हैं। फिर कहा है Hari sits on the immediate left position of Mohak. अब मोहक कहाँ देख रहा है, बाहर देख रहा है, ध्यान रखना। तो मोहक का जो लेफ्ट होगा वो इधर आएगा। इस चीज को ध्यान रखना इन क्वेश्चंस में, अदरवाइज गलती हो जाती है कि जिसके भी लेफ्ट में या राइट में आप देख रहे हो उसकी डायरेक्शन किधर है। गगन तो सेंटर में देख रहा था तो राइट और लेफ्ट बहुत ईजी था, पर क्योंकि मोहक जो है वो बाहर देख रहा है इसलिए आपको बहुत ध्यान से लेफ्ट और राइट देखना रहेगा। और आगे कहा है and Anil sits on the immediate right position of Faheem. अब फहीम कहाँ देख रहा है, बाहर देख रहा है, तो इसका राइट कहाँ होगा, इधर। तो यहां कौन बैठा है, यहां बैठा है अनिल। फिर कहा है Amit sits between Ravi and Parag. Ravi और पराग के बीच में अमित बैठता है, तो डेफिनेटली अमित को यहां आना पड़ेगा।
एक तरफ रवि आ जाएगा, एक तरफ पराग आ जाएगा। अब कौन किस तरफ आएगा ये हमें इस इंफॉर्मेशन से पता चलेगा। Ravi is not an immediate neighbour of Hari, तो यहाँ पर तो, यहाँ पर तो रवि नहीं आ सकता क्योंकि वो हरी का नेबर नहीं है। तो रवि आ जाएगा यहाँ पर और पराग आ जाएगा यहाँ पर। तो सबको बिठा तो दिया हमने। अब डायरेक्शन अभी भी बाकी है। Ravi and Parag face the same direction as Mohak. Ravi और पराग की वही डायरेक्शन है जो मोहक की थी। मोहक की क्या डायरेक्शन है? सेंटर की तरफ नहीं देख रहा था, तो रवि और पराग भी कहाँ देखेंगे? सेंटर की तरफ नहीं देखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन में बोला था कि four students face the centre and four face away from the centre. ठीक है, तो अवे वाले कितने हो गए? फहीम हो गया, मोहक हो गया, पराग हो गया और रवि हो गया, चार हो गए। तो रिमेनिंग जो भी है वो कहाँ देखेंगे? सेंटर में। तो अनिल भी सेंटर में देखेगा, अमित भी सेंटर में देखेगा, हरी भी सेंटर में देखेगा, और इसी के साथ हमारा केसलेट सॉल्व हो गया। हमने सबको बिठा लिया और उनकी डायरेक्शन भी हमें पता चल गई। अब टाइम है क्वेश्चंस करने का। क्या बोल रहा है question? Who sits to the immediate left of Parag? Parag के जस्ट लेफ्ट में कौन है? तो पराग ये रहा यहाँ पर, इसके जस्ट लेफ्ट में कौन है? पराग बाहर देख रहा है तो इसका लेफ्ट किधर होगा? अमित। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? अमित। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Who is facing Ravi? Ravi को कौन फेस कर रहा है? अब रवि ये रहा और ये देख रहा है, कहाँ देख रहा है? ये बाहर की तरफ देख रहा है, तो रवि को कोई फेस नहीं कर रहा। ये सेंटर की तरफ देख रहा होता तो इसका आंसर होता मोहक। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? No one. तो ये क्वेश्चन तो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। क्वेश्चन पूछ रहा है who is sitting third to the left of Faheem. अब ध्यान से देखना, फहीम जो है वो सेंटर में नहीं देख रहा है। अगर सेंटर में देख रहा होता तो थर्ड लेफ्ट कौन होता? एक दो तीन, बट वो कहाँ देख रहा है? अवे फ्रॉम द सेंटर देख रहा है। तो इसका लेफ्ट इधर नहीं होगा, इसका लेफ्ट इस तरफ होगा। ठीक है, तो थर्ड लेफ्ट कौन है फहीम के? वन टू थ्री। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया? हरी। हरी जो है वो थर्ड लेफ्ट में है फहीम के। इसी के साथ हमने ये केस भी कंप्लीट कर लिया और दो टाइप कवर कर लिए जो फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब इसके बाद टाइम है प्रैक्टिस क्वेश्चंस का। ये क्वेश्चंस आपको खुद करना है प्रैक्टिस।
और इनके आंसर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और देखना आप सही तरीके से इन क्वेश्चंस को अप्रोच कर पा रहे हो या नहीं। और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना अगर आपको कोई भी डाउट हो इन क्वेश्चंस को लेके। तो इसी के साथ आज का सेशन एंड करते हैं। Thank you, have a good day. तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी Exam Prep में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को Subscribe करें। Thank you.